हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ रेखा और रेखा the indian mom में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? I hope बिल्कुल अच्छे। फ्रेंड्स, आज हम लेके आए हैं आपके लिए aloo ka halwa. Navratri special है, फलाहारी है। नवरात्रि आ रही है तो फलाहारी डिश तो हमें चाहिए ही। तो फ्रेंड्स, आज हम aloo ka halwa लेके आए हैं। तो आइए झटपट से aloo ka halwa बना के तैयार कर लेते हैं। aloo ka halwa बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिए हैं चार बड़े साइज़ के आलू, बॉईल करके छील करके रखे हैं। तो आइए halwa बनाना स्टार्ट करते हैं। हमने यहाँ पे ली है एक भगोनी और इसमें हम डाल देंगे आधा गिलास दूध। दूध में हम डाल देंगे 10 से 12 केसर के धागे और इसको लो फ्लेम पे हम गर्म होने देंगे। halwa बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है एक पैन और पैन में डाल देंगे हम घी। लगभग चार चम्मच के आसपास हम घी डाल रहे हैं। घी गर्म हो चुका है। मैश किए हुए आलू को हम पैन में डाल देंगे। बहुत आसान रेसिपी है। aloo ka halwa फटाफट से बन जाता है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। देखिए, घी को हम इस तरह से इसमें मिक्स करते रहेंगे और आलू में थोड़ी सी जो गांठें रह गई हैं इसको हम स्पैचुला से खोल लेंगे। देखिए, इसी तरह से चलाते हुए हमें आलू को बहुत अच्छी तरह से भून लेना है। देखिए, आलू को हमने स्पैचुला से दबाते हुए कितना अच्छे से मैश कर लिया है और लगभग एक सा हो गया है। जो दूध हमने बॉईल करने के लिए रखा था वो दूध भी बहुत अच्छे से बॉईल हो गया है और हमने गैस के फ्लेम को बंद भी कर दिया है। अभी हम इसमें एक चम्मच घी और डाल देंगे। एक चीज का ध्यान रखें, aloo ka halwa बनाते समय सारा घी एक साथ ना डालें। वापस से आलू को और घी को बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, आलू भुनने लग गया है, कलर भी चेंज होने लग गया है। इसी तरह से अभी हमें दो से तीन मिनट इसको और भून लेना है। आलू बहुत अच्छी तरह से भुन चुका है, आप देख सकते हैं घी भी रिलीज होने लग गया है। अभी हम इसको एक बार हाई फ्लेम पे लगभग एक मिनट के लिए और भून लेंगे ताकि थोड़ा सा कलर और चेंज हो जाए। वैसे इसमें हल्का बादामी कलर आने लग गया है। आइए अब हम आलू के अंदर चीनी डाल देते हैं। हमने यहाँ पे ली है आधा कप चीनी। अब हम डाल देंगे तैयार किया हुआ केसर वाला दूध। दूध डालने के बाद में हलवे को हम बहुत अच्छी तरह से मिक्स करेंगे क्योंकि एक बार आलू पतला हो जाता है पर वापस से गाढ़ा हो जाता है, इसलिए बहुत अच्छी तरह से हम इसको इस तरह से मिक्स करेंगे ताकि चीनी, आलू और दूध सभी चीज अच्छे से मिक्स हो जाए। देखिए कलर भी एकदम से चेंज हो गया है। देखिए आलू इकट्ठा होने लग गया है। अभी हमें आलू को एक से दो मिनट और भून लेना है। आइए पहले हम इलायची पाउडर डाल देते हैं। थोड़ा सा हम यहाँ पे इलायची पाउडर डाल देंगे। इलायची पाउडर को भी बहुत अच्छी तरह से हम हलवे में मिक्स कर लेंगे।
इलायची पाउडर डालने के बाद भी हमने एक मिनट के लिए हलवे को बहुत अच्छी तरह से भून लिया है। अब हम अपनी पसंद के डाल देंगे ड्राई फ्रूट। हमने यहाँ पे डाल दिए हैं थोड़े से बारीक कतरे हुए बादाम, थोड़ा सा पिस्ता। देखिए फ्रेंड्स, aloo ka halwa बिल्कुल रेडी हो चुका है। आइए गर्मा गर्म aloo ka halwa हम सर्व भी कर देते हैं। देखिए कितना बढ़िया खिला खिला aloo ka halwa बनके तैयार हुआ है। हमने सर्व भी कर दिया है। ऊपर से भी थोड़ा सा हम ड्राई फ्रूट डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, इस नवरात्रि aloo ka halwa बनाएं, टेस्ट करें और अपने कमेंट्स हमसे शेयर करें। Thank you, thank you so much. Have a nice day.